Namashkar Dosto, electrical technician channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का Video हमारा DOL Starter पर है। दोस्तों, आज के इस Video के द्वारा हम DOL Starter का पावर wiring और control wiring करना सीखेंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास एक मोटर है जो कि थ्री फेस का है। अब इसी मोटर को हमें चालू और बंद करना है, ठीक है। तो ये हमारा मोटर जो है वो थ्री फेस का है, तो इसीलिए हम यहाँ पे थ्री फेस पावर सप्लाई का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे हम थ्री फेस पावर सप्लाई को कनेक्शन कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो मोटर था उसको पावर सप्लाई देने के लिए मैंने यहाँ पे एल वन, एल टू और एल थ्री यानी कि थ्री फेस पावर सप्लाई ले लिया हूँ। अब यदि मैं इस पावर सप्लाई को डायरेक्ट मोटर के साथ कनेक्शन कर देता हूँ तो क्या होगा दोस्तों, देख लीजिए यहाँ पे क्या होगा। यदि मैं मोटर को चालू करता हूँ यानी कि पावर सप्लाई को चालू करता हूँ तो हमारा मोटर चालू हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा पावर सप्लाई था उसको कंट्रोल नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पे मैंने किसी प्रकार का एमसीबी contactor कोई भी इस्तेमाल नहीं किया हूँ। दोस्तों, ये जो हमारा पावर सप्लाई है उसको कंट्रोल करने के लिए मुझे यहाँ पे contactor का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। इसी contactor के द्वारा हम मोटर को चालू और बंद करेंगे। अब यहाँ पे जो हमारा पावर सप्लाई आ रही थी उसको भी मैं यहाँ पे कंट्रोल करना चाहूँगा, यानी कि पावर सप्लाई को चालू और बंद करने के लिए एक एमसीबी का इस्तेमाल करूँगा। ये हमारा एमसीबी हो जाएगा, ठीक है। इस एमसीबी का नाम लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे जो हमारा एमसीबी था उसका मैंने नाम लिख दिया three P M C B. Three P का मतलब थ्री पोल का एमसीबी है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे जो contactor था इसका भी नाम लिख देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा contactor था उसका भी नाम लिख दिया contactor, ठीक है। अब जो हमारा मोटर है उसको ओवरलोड से प्रोटेक्शन देने के लिए यहाँ पे हमें एक overload relay का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगा, इसके सर्किट में यानी कि पावर सर्किट में एक overload relay को भी कनेक्शन कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो पावर सर्किट था उसमें जितने भी इक्विपमेंट हमें जोड़ना था उसको मैंने यहाँ पे ला दिया हूँ। अब हमें इसका पावर wiring करना है। तो पावर wiring बहुत ही आसान है दोस्तों, इस Video को बस आप अच्छे से देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, जो हमारा L one, L two, L three था, ये जो हमारा पावर सप्लाई है उसको हमें ले जाके एमसीबी को इनकमिंग पावर सप्लाई देना है। तो यहाँ पे हम सिंपली इसका कनेक्शन कर देंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हमने इसका कनेक्शन कर दिया। अब जो हमारा एमसीबी है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से हम क्या करेंगे, हमारा जो contactor है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई देंगे, ठीक है। अब ये जो हमारा contactor था इसके आउटगोइंग टर्मिनल से हमें क्या करना है कि जो हमारा overload relay है उसको पावर सप्लाई देना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके ले जाके overload relay को इनकमिंग पावर सप्लाई देंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर मैंने इनको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दिया हूँ। अब जो हमारा overload relay है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से हमें वायर को कनेक्ट करके हमारा जो मोटर है उसको पावर सप्लाई देना होता है। तो यहाँ पे मैं इसको भी पावर सप्लाई दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो पावर सर्किट था वो कंप्लीट हो गया। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो हमारा overload relay था इसका भी नाम नहीं लिखा हूँ, तो यहाँ पे इसका नाम लिख देता हूँ।
ठीक है। तो ये जो हमारा overload relay था इसका नाम मैंने olr लिख दिया, यानी कि overload relay, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा जो पावर wiring था वो कंप्लीट हो गया है। अब यदि मुझे इस मोटर को चालू करना है तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा देख लीजिए। यहाँ पे यदि हमें मोटर को चालू करना है तो सबसे पहले तो ये जो हमारा एमसीबी है इसको चालू करना पड़ेगा। जैसे मैंने एमसीबी को ऑन किया, आप देख सकते हो पावर सप्लाई आगे फ्लो हो गया और कॉन्टेक्टर के इनकमिंग टर्मिनल पे पहुँच गया। अब यदि मैं कॉन्टेक्टर को चालू करता हूँ तो हमारा मोटर रनिंग करने लगेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसको चालू करने के लिए कॉन्टेक्टर का जो कॉइल होता है उसको हमें पावर सप्लाई देना पड़ता है, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पे हमें कंट्रोल सर्किट को भी बनाना पड़ेगा। तो कॉन्टेक्टर के कॉइल को पावर सप्लाई देने के लिए हम यहाँ पे कंट्रोल सर्किट को भी ड्रॉ कर देते हैं। तो यहाँ पे हमें कॉन्टेक्टर को चालू और बंद करना है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे कॉन्टेक्टर के जो कॉइल का सिंबल होता है उसको ले लेते हैं, ठीक है। ये हमारा कॉन्टेक्टर के कॉइल का सिंबल है। जो हमारा कॉन्टेक्टर होता है उसमें दो टर्मिनल होती है, ए वन टर्मिनल और ए टू टर्मिनल, ठीक है। अब ए वन टर्मिनल पे हमें फेज सप्लाई देना पड़ता है और ए टू टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई, ठीक है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसके ए वन टर्मिनल पे पावर सप्लाई देने के लिए हम यहाँ पे जो फेज सप्लाई है यानी कि L one L two L three है इसका इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे जो हमारा पावर सप्लाई आएगी उसको यहाँ पे हम कंट्रोल करेंगे, यानी कि यहाँ पे हम एक एमसीबी का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों ये जो हमारा एमसीबी होगा वो सिंगल पोल का होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये हमारा एमसीबी हो गया। अब इस एमसीबी का मैं यहाँ पे नाम लिख देता हूँ। तो दोस्तों ये जो हमारा एमसीबी था इसका मैंने यहाँ पे नाम लिख दिया वन पी एमसीबी, ठीक है। अब दोस्तों देखिए, अब मुझे क्या करना है कि ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसको चालू और बंद करने के लिए हमें यहाँ पे पुश बटन का इस्तेमाल करना पड़ेगा। यहाँ पे मुझे दो पुश बटन का इस्तेमाल करना पड़ेगा, एक तो हमारा स्टार्ट पुश बटन होगा और एक स्टॉप पुश बटन। तो सबसे पहले हम एक स्टॉप पुश बटन ले लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारा स्टॉप पुश बटन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हमें एक स्टार्ट पुश बटन का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। स्टार्ट पुश बटन हमारा एनो कॉन्टैक्ट होता है। तो यहाँ पे मैंने एक स्टार्ट पुश बटन ले लिया, इसका भी नाम लिख देता हूँ। यहाँ पर मैंने इसका भी नाम लिख दिया स्टार्ट पीबी, यानी पीबी का मतलब होता है पुश बटन, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसका कनेक्शन कर देता हूँ। दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमारा सिंगल पोल का एमसीबी है इसको इनकमिंग पावर सप्लाई देना है। इसको इनकमिंग पावर सप्लाई देने के लिए हमारा जो एल वन था उससे दे देंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने इसका कनेक्शन कर दिया। अब हमें क्या करना है, ये जो हमारा सिंगल पोल का एमसीबी है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टॉप पुश बटन है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देना है। अब जो हमारा स्टॉप पुश बटन है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टार्ट पुश बटन है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करूंगा और इसको ले जाके हमारा जो कॉन्टेक्टर का कॉइल है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दूंगा, यानी कि हमारा जो कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे कनेक्शन कर दूंगा। यहाँ पर हमने फेज सप्लाई को कनेक्ट कर दिया। अब ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसको न्यूट्रल सप्लाई भी चाहिए, तो यहाँ पे मैं एक न्यूट्रल सप्लाई ले लेता हूँ। अब मुझे क्या करना है, इस न्यूट्रल सप्लाई को इस कॉन्टेक्टर के ए टू टर्मिनल पे कनेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे कनेक्शन कर दिया हूँ, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों एक बार हम टेस्ट कर लेते हैं कि ये जो हमारा कंट्रोलिंग है वो किस प्रकार से काम करेगा। तो देखिए यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, पावर सप्लाई को ऑन करता हूँ। जैसे मैंने पावर सप्लाई को ऑन किया, हमारा जो थ्री पोल का एमसीबी था उसको इनकमिंग पावर सप्लाई मिल गई और जो हमारा सिंगल पोल का एमसीबी था उसको भी इनकमिंग पावर सप्लाई मिल गया। अब यदि मुझे इस मोटर को चालू करना हो तो मुझे इस एमसीबी को ऑन करना पड़ेगा। इस एमसीबी को ऑन कर दिया तो पावर सप्लाई जो था, यानी कि पावर सर्किट वाली पावर सप्लाई जो थी वो हमारे कॉन्टेक्टर के पास पहुंच गई है, ठीक है। अब मुझे क्या करना है कि यहाँ पे कॉन्टेक्टर को चालू करना है। कॉन्टेक्टर को चालू करने के लिए यहाँ पे हमारा जो सिंगल पोल का एमसीबी था इसको स्टार्ट करना पड़ेगा, यानी कि चालू करना पड़ेगा। जैसे मैंने सिंगल पोल के एमसीबी को चालू किया तो हमारा power supply start push button के पास पहुंच गई है। अब यदि मैं इस स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करता हूं तो आप देख सकते हो हमारा मोटर स्टार्ट हो जा रही है। अभी यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो मैं स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करके रखा हूँ। यहाँ पे जब तक मैं स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करके रखा हूँ तब तक मेरा मोटर ऑन है। जैसे मैं इसको रिलीज करता हूँ हमारा जो मोटर है वो बंद हो जाती है। अब यहाँ पे जो हमारा मोटर है वो क्यों बंद हो रही है, क्योंकि यहाँ पे हमने किसी प्रकार का होल्डिंग सर्किट नहीं बनाया। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम होल्डिंग सर्किट को बना देते हैं। तो होल्डिंग सर्किट बनाने के लिए दोस्तों देखिए हमें क्या करना पड़ेगा। हमें क्या करना है कि ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट होता है उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम एक एनओ कॉन्टैक्ट को भी ले लेते हैं। तो दोस्तों ये जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है वो इस कॉन्टेक्टर का है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है इसका कनेक्शन करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है इसका जो इनकमिंग टर्मिनल है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाके हमारा जो कॉन्टेक्टर का एनओ कॉन्टैक्ट है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दूंगा, ठीक है। अब जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट का आउटगोइंग टर्मिनल है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इसको ले जाके स्टार्ट पुश बटन के आउटगोइंग वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दूंगा, ठीक है। कुछ इस प्रकार से कनेक्शन कर दूंगा। अब यहाँ पे हमारा जो कंट्रोलिंग था वो कंप्लीट हो गया है। अब चलिए इसको भी मैं एक बार स्टार्ट करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने पावर सप्लाई को ऑन कर दिया। अब यहाँ पे जो हमारा एमसीबी है इसको ऑन कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो पावर सप्लाई था वो स्टार्ट पुश बटन के पास में पहुँच गया है। अभी यहाँ पे हमारा जो कॉन्टेक्टर है वो ऑन नहीं हुआ। अब यदि मुझे इसको ऑन करना है तो मैं क्या करूँगा, इस स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करूँगा। जैसे मैंने इसको प्रेस किया हमारा कॉन्टेक्टर ऑन हो गया और यहाँ पे मैंने स्टार्ट पुश बटन को रिलीज भी कर दिया हूँ, तब भी मेरा मोटर ऑन है। क्यों ऑन है? क्योंकि यहाँ पर हमने एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल किए थे। जैसे मेरे कॉन्टेक्टर में पावर सप्लाई आया तो ये जो एनओ कॉन्टैक्ट था वो एनओ से एनसी बन गया और इसके एनसी बनने से ये जो पावर सप्लाई था वो यहाँ से फ्लो होते हुए इस कॉन्टेक्टर के कॉइल में चली जा रही है, जिससे ये जो हमारा मोटर है वो कंटिन्यूसली ऑन है। अब यदि मुझे इस मोटर को बंद करना है तो मैं क्या करूँगा, ये जो हमारा स्टॉप पुश बटन है इसको मुझे प्रेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं इसको प्रेस करता हूँ तो हमारा जो कॉन्टेक्टर है वो ऑफ हो गया। दोस्तों देखिए यहाँ पर हमारा जो मोटर था उसके प्रोटेक्शन के लिए हमने यहाँ पे एक overload relay का इस्तेमाल किए थे। अब ये जो हमारा overload relay का एनसी कॉन्टैक्ट होता है उसको भी हमें कंट्रोलिंग में कनेक्ट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा overload relay है इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको लाके हम इस कंट्रोल सर्किट में कनेक्ट करेंगे। दोस्तों ये जो हमारा overload relay का एनसी कॉन्टैक्ट है, इसको कनेक्शन करने के लिए हम सिंपली ये जो हमारा कंट्रोल सर्किट है उसके सीरीज में कनेक्ट कर देंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा एमसीबी है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को ले जाके overload relay का जो 95 नंबर का टर्मिनल होता है उसमें कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब overload relay का जो आउटगोइंग टर्मिनल है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके स्टॉप पुश बटन के इनकमिंग टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। कुछ इस प्रकार से हम कनेक्शन कर देंगे, ठीक है दोस्तों। अब यदि यहाँ पे हमारा जो overload relay है वो ट्रिप होता है तो ये जो हमारा कंट्रोलिंग है वो ब्रेक हो जाएगा, जिसके कारण से हमारा मोटर बंद हो जाती है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे जो हमारा overload relay है वो कैसे वर्क करता है उसके बारे में भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। दोस्तों देखिए यहाँ पे हमारा जो मोटर है उसको चालू करने के लिए हम पावर सर्किट और कंट्रोल सर्किट का जो एमसीबी है उसको ऑन कर दिए। अब यहाँ पे हमारा जो स्टार्ट पुश बटन है उसको प्रेस करने पे हमारा मोटर ऑन हो जा रही है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है दोस्तों देखिए, जब हमारा मोटर रनिंग कंडीशन में होता है और यदि किसी कारण से मोटर हमारा ज़्यादा करंट लेती है तो क्या होगा, ये जो हमारा overload relay है वो सेंस करेगा और सेंस करने पे क्या होगा, ये ट्रिप हो जाती है। जैसे ट्रिप होता है तो आप देख सकते हो ये जो एनसी कॉन्टैक्ट था वो एनओ बन गया, जिसके कारण से कंट्रोल सप्लाई जो थी वो फ्लो होना बंद हो गई और ये जो हमारा कॉन्टेक्टर का कॉइल था उसमें पावर सप्लाई जैसे ही जाना बंद हुआ, हमारा जो कॉन्टेक्टर था वो ऑफ हो गया, जिसके कारण से हमारा जो मोटर थी वो ऑफ हो गई है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हमारा जो DOL Starter होता है वो वर्क करता है और इस प्रकार से हम DOL Starter को बनाते हैं। आई होप कि दोस्तों आपको ये Video पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये Video पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस Video को देखने के लिए धन्यवाद।